नमस्कार दोस्तों, जी हाँ बिल्कुल आपने सही पढ़ा कि लाइट बीम का यूज करके जो google है वो प्लानिंग कर रहा है High Speed Internet प्रोवाइड करने के लिए। आप यहाँ पर न्यूज देख सकते हो इंडिया टुडे का, Google in talks with Jio Airtel to introduce high speed internet using light beams. तो ये वर्क कैसे करेगा, एग्जैक्टली google इससे करना क्या चाह रहा है, बेनिफिट क्या होगा, प्रेजेंट में google के क्या प्लान है, सब कुछ हम जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ है। तो रिपोर्ट से खबर यह आई है कि google यहां पर बातचीत कर रहा है टेलीकॉम कंपनीज के साथ। अब भारत में आपको पता ही है कि एयरटेल और जियो यही दो बड़ी कंपनीज बची हैं, तो यहां पर उनके साथ मिलकर High Speed Internet प्रोवाइड किया जा सके इसके लिए काम किया जा रहा है। और ये जो High Speed Internet है ये किसी केबल के थ्रू नहीं किया जाएगा, वायर के थ्रू नहीं किया जाएगा, लाइट बीम का इस्तेमाल किया जाएगा। जो लाइट्स निकलते हैं आपके, तो लाइट बीम का इस्तेमाल करके इंटरनेट आप एक्सेस कर सकते हो। और ऐसा बताया जा रहा है कि ये जो पूरा टेक्नोलॉजी है दोस्तों, ये project taara, जी हाँ मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में अभी, तो project taara के तहत किया जा रहा है। और बताया जा रहा है कि लाइट बीम का इस्तेमाल करके जो इंफॉर्मेशन है उसको हाई स्पीड में, सुपर हाई स्पीड में ट्रांसफर किया जा सकता है। और ध्यान रखिएगा, जब मैं लाइट बीम की बात कर रहा हूं तो मैं कहीं विजिबल की बात नहीं कर रहा हूं। जैसे कि आप में से कई लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि जैसे लेजर शो होता है वहां पर लाइट बीम दिखता है, तो अगर क्या ट्रांसफर होगा तो क्या हमें लाइट बीम दिखेगा? नहीं, it is invisible beam की हम बात कर रहे हैं, आपको कुछ यहां पर दिखेगा नहीं। और ऐसा बताया जा रहा है कि यहां पर जो project एक्स है उन्होंने इसकी प्लानिंग की थी प्रॉपर तरीके से और उनके द्वारा ये जो पूरा project है उसको लाने की कोशिश की जा रही थी। तो एक तरह से आप कह सकते हो कि जो फाइबर केबल के थ्रू हमें इंटरनेट प्रोवाइड होता था वैसा ही उससे कहीं ज्यादा हमें स्पीड प्रोवाइड होगा, and that too without any cable. Cable के बिना ही हमें यहां पर ये जो स्पीड है वो प्राप्त हो जाएगी। और ये आप देख सकते हो कि जो google, ये जो मैंने आपको बताया project एक्स, ये बेसिकली काफी सीक्रेट मिशन है आपका google का। google ने काफी समय से, आपको पता है google के पास काफी पैसा है, तो यहां पर अलग-अलग प्रकार की जो टेक्नोलॉजीज हैं, जैसे कि कई बार आप सुनते होंगे स्पेस एलिवेटर के बारे में, रोबोटिक्स project हो गया, सेल्फ ड्राइविंग कार हो गया जिसकी काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ था। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं google एक्स जो है उसके तहत ये project के तहत लाया जाता है। लेकिन पहले क्या था, ये काफी सीक्रेट होता था। रिसेंटली न्यूज मीडिया में काफी चीजें इसके बारे में जानने को मिल गई, इसलिए कोई बहुत ज्यादा सीक्रेट अब नहीं रह गया है। अब पहले थोड़ा सा इस टेक्नोलॉजी के बारे में और अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल है, यहां पर ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग टावर्स आप देख रहे हो ना, बिल्डिंगों पर इंटरनेट वगैरह के लिए लगाई जाती हैं, यहां पर उसी का इस्तेमाल कर कर वहां पर क्या होगा, इस तरह का डिवाइस लगा दिया जाएगा। ये जो आप व्हाइट कलर का डिवाइस देख रहे हो, इसी प्रकार का कुछ डिवाइस लगाया जाएगा और इसमें से यहां पर लाइट बीम निकलेगा और बेसिकली इसको कनेक्ट किया जाएगा दूसरे वाले टावर के पास, जहां पर भी ये वाला डिवाइस है उससे ये कनेक्ट हो जाएगा। तो इसी के माध्यम से यहां पर जो डेटा ट्रांसफर है, इंटरनेट की फैसिलिटी है, वो प्रोवाइड कर दी जाएंगी। क्योंकि ट्रेडिशनली अगर आप देखोगे तो हमें कैसे मिलता है, ये रेडियो वेव्स के तहत मिलता है। ये जो टावर्स वगैरह लगे रहते हैं, जो मोबाइल में हम इंटरनेट यूज करते हैं, ये रेडियो वेव्स के थ्रू होता है। लेकिन ये हम बात कर रहे हैं लाइट बीम के थ्रू। इनफैक्ट यहां पर अगर हम स्पीड की बात करें तो अभी के हिसाब से अगर आप देखिए तो अब, अब पूरे विश्व भर में यहां पर वन जीबी से कम स्पीड मिलता है। वन जीबी तो बहुत ज्यादा होता है अपने आप में, उतना तो मिलता नहीं हमें, लेकिन स्टिल आप कह सकते हो कि वन जीबी के अंदर ही अभी मिलता है। लेकिन अगर इस तरह की फैसिलिटी आ गई, एक्चुअल में अगर ये इंप्लीमेंट हुआ तो 20 गीगाबाइट्स मतलब 20 जीबी की स्पीड मिल सकती है। यू कैन जस्ट इमेजिन कि 20 जीबी की स्पीड हमें इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी के माध्यम से मिल सकता है। और ये पूरा गेम चेंजर हो सकता है, स्पेशली उन सभी एरियाज के लिए जहां पर रिमोट लोकेशंस होते हैं, प्रॉपर कनेक्टिविटी नहीं मिल पाती है, वहां पर इसका काफी अच्छे से इस्तेमाल किया जा सकता है। और ऑलरेडी जो बर्डन है इस तरह के टावर्स के ऊपर, वो बर्डन भी कम हो सकता है। क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा, इवन जब लॉकडाउन लगा था आपको पता होगा उस समय जो इंटरनेट की स्पीड है वो यहां पर थोड़ी स्लो हो गई थी, क्योंकि यूजर्स काफी ज्यादा बढ़ गए थे। इनफैक्ट यूट्यूब ने तो क्या किया था कि यहां पर जो हाई डेफिनेशंस का यहां पर जो होता है उसको रिड्यूस कर दिया था, 420p पर ले आए थे। तो इस तरह की चीजें करनी पड़ी थी। इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी के माध्यम से ऐसा नहीं करना पड़ेगा। अब हम देखते हैं ये project taara क्या है। ये जो पूरा टेक्नोलॉजी लाया जा रहा है ये project taara के माध्यम से लाया जा रहा है। तो ये जो taara project है ये आपका google ने दो जगह इसका पायलट project चलाया था। जैसे एक है भारत के अंदर आंध्र प्रदेश में और अफ्रीका के अंदर केन्या में। यहां पर ये project पायलट, पायलट project चलाए थे ये लोग। और ऐसा बताया जा रहा है कि यहां पर ऑलरेडी जो google है वो अलग-अलग telecom companies, internet service provider, government के साथ मिलकर यहां पर बातचीत चल रहा है, कन्वर्सेशन चल रहा है कि हम किस तरह से इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और यहां पर जो एक तरह से सपोर्ट है google को वो चाहिए अलग-अलग, अ, अ, जो आपके स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ मिलकर, तभी ये पूरा project लागू किया जा सकता है। और यहां पर google के द्वारा यह बताया गया कि स्पेशली ये जो पूरा project है ये आपका वहां पर काफी इफेक्टिव होगा, जैसे कि फॉरेस्ट वाला एरिया हो गया, वाटर बॉडीज के एरिया हो गए, रेलवे ट्रैक्स हो गए। इसके जैसे रेलवे ट्रैक्स में आपने देखा होगा पिलर्स लगे रहते हैं, तो वहां पर पिलर टू पिलर यहां पर कनेक्ट किया जा सकता है और उसके माध्यम से आप इंटरनेट यूज कर सकते हो। तो ये भी आप सोच सकते हो काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा क्योंकि अगर केबल वायर का हमें यूज करना होता है तो लैंड की कॉस्ट देनी होती है, तो जो लैंड है आपका जहां पर रियल ईस्टेट कॉस्ट काफी हाई है, वहां पर इसका काफी अच्छे से इस्तेमाल किया जा सकता है। और ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो आपको मैंने टावर्स वगैरह दिखाए, उसी का इस्तेमाल करके भी ये आराम से हो जाएगा। जहां तक कवरेज की बात है, अब आपके मन में क्वेश्चन आ सकता है कि जो मैंने अभी आपको डिवाइस दिखाया व्हाइट कलर का, तो उसके दोनों के बीच में यहां पर कितना बड़ा कवरेज मिल सकता है। तो ऐसा बताया जा रहा है कि 20 किलोमीटर का यहां पर कवरेज मिल सकता है। ये जो डिवाइस के थ्रू हम कनेक्ट कर रहे हैं 20 किलोमीटर का कवरेज मिल सकता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के लिए। तो ये काफी अगेन एक इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि अगर आपको याद हो 5G की जो टेक्नोलॉजी आ रही है वहां पर बात चल रहा है कि हमें इंफ्रास्ट्रक्चर की काफी आवश्यकता है। उसमें क्या होगा, छोटे-छोटे कई जगह यहां पर टावर्स लगाए जाएंगे, छोटे-छोटे लगाए जाएंगे क्योंकि उसका कवरेज बहुत कम है। लेकिन ये वाले टेक्नोलॉजी का कवरेज काफी ज्यादा इफेक्टिव है। इस तरह से आप कह सकते हो कॉस्ट इफेक्टिव होगा, क्विकली हम इसको लगा सकते हैं, रिमोट एरियाज में यहां पर काफी अच्छे से लोग यूज कर पाएंगे, एजुकेशनल पर्पस के लिए, बिजनेस पर्पस के लिए, कम्युनिकेशन बेनिफिट इससे काफी ज्यादा हाई होगा। तो ये पूरा टेक्नोलॉजी है। लेट्स सी कि कब तक ये चीजें हो पाती हैं। लेकिन यहां पर कुछ google के प्लान्स है दोस्तों ऑलरेडी भारत के अंदर चल रहे हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपको पता होगा google ने एक प्लान लेकर आया था लून के बारे में। इसके थ्रू यहां पर जो वेदर बलून्स हैं वो आपको स्ट्रेटोस्फीयर में भेजा जाएगा और वहां पर उसके थ्रू जो रिमोट लोकेशंस है वहां पर इंटरनेट प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा आपको पता है कि google ने जो रेलवे स्टेशन है वहां पर भी High Speed Internet देने का निर्णय लिया था, लेकिन इसको पांच साल के बाद बंद कर दिया गया क्योंकि google का कहना था कि ऑलरेडी जो फोर जी की कनेक्टिविटी देश भर में बढ़ गई है, काफी चीप डेटा टैरिफ है, इसकी वजह से इसका कोई बहुत ज्यादा फायदा देखने को नहीं मिल रहा है। तो google ने ये वाला जो प्लान है स्टेशन पर वाईफाई प्रोवाइड करने का, इसको फरवरी में ही इसी साल बंद करने का निर्णय ले लिया था। इसके अलावा google ने यह भी बताया कि वो डिजिटाइजेशन फंड बना रहा है देश के अंदर, जिसमें टेन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेगा, जिसमें से आपको पता होगा ऑलरेडी उसने फोर बिलियन डॉलर करीब थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ रुपीस उसने जियो के प्लेटफॉर्म में इन्वेस्ट कर दिया है। जहां तक भारत में इंटरनेट का फैसिलिटी की अगर हम बात करें कि कितने नंबर ऑफ यूजर्स हैं दोस्तों, तो आप यहां पर देख सकते हो कि 2015 से स्पेशली जियो के आने के बाद काफी तेजी से ये नंबर बढ़ा है। 2019-20 की बात करें तो 600 से 700 मिलियन बताया जाता है कि यहां पर इंटरनेट यूजर्स हैं भारत के अंदर, मतलब कि 60 से 70 करोड़ आप कह सकते हो इसकी के आसपास यहां पर यूजर्स हैं, जो कि 2025 तक आप देख सकते हो काफी तेजी से यह भी बढ़ने वाला है। यहां पर अगर हम रूरल और अर्बन की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर काफी ज्यादा अभी भी डिवाइड आपको देखने को मिलेगा कि जो रूरल एरियाज है वो करीब 65% हमारा कवर करता है, लेकिन यहां पर रूरल और अर्बन में अभी भी आपको डिवाइड देखने को मिल रहा है। जहां तक एज डिस्ट्रीब्यूशन की बात है, आप देख सकते हो सबसे ज्यादा जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो आपको यूथ के अंदर मिलेगी 20 से 29 इयर्स के बीच में। फिर बाकी का आप देख सकते हो 30 से 39 इयर्स, जो 16 से 19 इयर्स के स्टूडेंट्स हैं, तो ये सारा एज डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको देखने को मिलेगा। जेंडर डिस्ट्रीब्यूशन में भी काफी बड़ी कमी है, आप देख सकते हो जो फीमेल के द्वारा यहां पर यूज किया जाता है इंटरनेट वो आधा है मेल के मुकाबले। तो इसको भी डिजिटल डिवाइड को हमें सही करने की आवश्यकता है, क्योंकि ये भी एक तरह का यहां पर कारण ना बन जाए जिसकी वजह से एक जो सेक्शन ऑफ सोसाइटी है वो आपका पीछे रह जाए। इसके अलावा आपको पता होगा रिसेंटली यहां पर सरकार ने पीएम वाणी जो स्कीम है वो भी अनाउंस किया था, इसके बारे में मैंने डिटेल से वीडियो बनाया था। इसके तहत अलग-अलग जो आपके ऑफिसेज हैं ये खोलने की कोशिश की जाएगी, बाकी आप ये डिटेल इस वीडियो में देख लेना। तो लेट्स सी कि ये वाला project किस तरह से लागू हो पाता है भारत में या फिर नहीं हो पाता है, बट यहां पर जो रिपोर्ट्स के आधार पर ये खबर आई थी वो मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, यहां पर आपको बताना है कि पहला यूरोपियन देश कौन था, कौन था जिन्होंने भारत के अंदर प्रिंटिंग प्रेस लाया था? क्या बता सकते हो? हम यहाँ पर इंटरनेट की बात कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा पहले ले जाना चाहता हूं और आपसे पूछना चाहता हूं कि पहला यूरोपियन देश कौन सा था, कौन यूरोपियंस थे जो कि भारत के अंदर प्रिंटिंग प्रेस लेकर आए थे? लेट मी नो इसका आंसर क्या होगा। और इसका जो राइट आंसर है हमेशा की तरह मैं अपने इंस्टा पे डालूंगा ही। अगर आप इस सोशल मीडिया पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम पे तो I am sure आप होगे, वहां पर से आप ये आंसर ले सकते हैं। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, को, अ, अ, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.